नमस्ते दोस्तों, आज मैं आप सबके लिए एक बहुत ही लाजवाब से Dessert की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे इस होली पे अगर आप बनाएंगे ना, आपके घर में तारीफ़ें ही हो जाएंगी। ठंडाई तो आप सभी पीते हैं, लेकिन इस होली ठंडाई पीने के साथ साथ खाइएगा भी। जी हाँ, आज मैं आप सबके लिए बनाने वाली हूँ ये thandai pudding, thandai Dessert, thandai cake, कुछ भी आप कह सकते हैं। बिना गैस चलाए, बिना ओवन इसे हम बनाएंगे। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने आधा कप एकदम चिल्ड यानी ठंडी व्हिपिंग क्रीम ली है। इसे बीटर की हेल्प से अच्छे से हम बीट कर लेंगे। आप चाहें तो हैंड विस्क या मिक्सी में भी इसको चला सकते हैं, लेकिन उसमें आपको टाइम थोड़ा ज़्यादा लग जाएगा। तो देखिए जो क्रीम है अच्छे से व्हिप हो गई है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ ठंडाई पाउडर। तो मैंने यहाँ आज मार्केट वाला ही ठंडाई पाउडर लिया है। आप चाहें तो घर में बना सकते हैं, जिसकी रेसिपी मैं ऑलरेडी आपसे शेयर कर चुकी हूँ। या ठंडाई पाउडर की जगह जो मार्केट वाले ठंडाई सिरप आते हैं ना, दो टेबल स्पून ठंडाई सिरप भी आप ऐड कर सकते हैं। इसे भी अच्छे से इसके साथ विस्क कर लेंगे। ये देखिए हमारी जो ठंडाई फ्लेवर की व्हिप क्रीम है ना, ये बन करके रेडी हो गई है। इसे एक तरफ रखते हैं। यहाँ मैंने एक कप एकदम ठंडा दूध लिया है। दूध में भी मैं दो चम्मच ठंडाई पाउडर डाल रही हूँ। आप चाहें तो ठंडाई सिरप डाल लें। अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे और ये ठंडाई हमारी बनाकर हम रेडी कर लेंगे। तो बस ये भी रेडी है, इसे भी एक तरफ रखते हैं। इस पुडिंग का बेस बनाने के लिए मैंने यहाँ रस्क यानी टोस्ट का इस्तेमाल किया है। वही टोस्ट जो हम चाय के साथ खाते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, इसका इस्तेमाल हम इसमें करने वाले हैं। तो यहाँ पर एक सर्विंग डिश मैंने ले लिया है, उसमें एक लेयर रस्क की हम लगा लेंगे। तो जैस जितना बड़ा आपका सर्विंग डिश हो उस अकॉर्डिंग आप सेट करें। मेरा जो सर्विंग डिश था काफ़ी छोटा था, तो इस तरीके से फोर एंड हाफ रस्क इसमें आए हैं। तो एक लेयर हमने लगा दी है, इसके ऊपर हम पोर कर देंगे हमारी जो ठंडाई जो हमने दूध में बना के रखी है। तो बहुत ही अच्छे से आपको इसको सोक करना है। और आपको शुरू में लगे कि हाँ बहुत सारी ठंडाई जा चुकी है तो कोई दिक्कत नहीं। ये देखिए कितनी सारी ठंडाई नीचे है, लेकिन ना ये रस्क पूरी ठंडाई अच्छे से सोक कर लेंगे और एकदम सॉफ्ट हो जाएंगे। अब वो जो व्हिपिंग क्रीम थी ठंडाई फ्लेवर की, मैंने एक पाइपिंग बैग में भर ली है और जहाँ जहाँ पे ज़्यादा गैप्स है ना, वहाँ पे मैंने पहले इस तरीके से हमने फिल किया है। उसके बाद एक लेयर क्रीम की पूरी जो रस्क के ऊपर हमने लगा दी है। आप चाहें तो डायरेक्ट पोर करके नाइफ से इसके स्मूथ कर लें। अब वापस से इसके ऊपर एक और लेयर जो हमने है रस्क की लगा ली है, इसे वापस से हमें ठंडाई से सोक कर लेना है। वापस बता रही हूँ, ठंडाई से बहुत ही अच्छे से सोक कीजिएगा ताकि रस्क में ना पूरा फ्लेवर ठंडाई का आ जाए और रस्क एकदम सॉफ्ट हो जाए। तो ये देखिए अच्छे से हमने सोक कर लिया है। वापस से जहाँ जहाँ ज़्यादा गैप्स हैं वहाँ पे मैं पहले क्रीम लगा रही हूँ और जो किनारे हैं वो अच्छे से हम कवर कर लेंगे। और मैंने यहाँ पे ना स्टार शेप का एक नोज़ल यूज़ कर लिया है, उसकी हेल्प से इस तरीके से मैं इसे कवर कर रही हूँ। लेकिन ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आपके पास हो तो आप लगाइएगा, नहीं हो तो कोई दिक्कत नहीं है। आप बटर पेपर या प्लास्टिक की पॉलीथीन या दूध की थैली किसी में भी व्हिप क्रीम भर सकते हैं। डायरेक्टली आप पोर कर लें, किसी भी तरीके से आप बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ये देखिए अच्छे से एक लेयर हमने क्रीम की बढ़िया से लगा दी है। अब इस पर मैं ड्राई फ्रूट्स डाल रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे बादाम और पिस्ता का इस्तेमाल किया है। आप अपनी पसंद से कोई भी ड्राई फ्रूट ले सकते हैं, कम ज़्यादा आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। टूटी फ्रूटी डाल सकते हैं, कलरफुल जेली डाल सकते हैं। और साथ ही ना मैंने यहाँ पे थोड़े से रोज़ पेटल्स थे मेरे पास ड्राई वाले, वो मैंने डाले हैं, जिससे ये दिखने में और भी खूबसूरत लगे। और थोड़ी सी मैं यहाँ सिल्वर सिल्वर पर्ल्स भी डाल रही हूँ। और इसे तकरीबन दो से तीन घंटा मैं सेट होने के लिए रखूँगी। आप चाहें तो ओवरनाइट भी इसे सेट कर सकते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, ये हमारी बहुत ही मज़ेदार सी ThandaiPudding बन करके रेडी है। देखिए देखने में कितनी मज़ेदार सी लग रही है ना। और ट्रस्ट मी, टेस्ट इसका बहुत ही अमेजिंग था। मतलब मेरे घर में तो सुपर हिट रही। मेरे हस्बैंड ने इसे खाकर बोला कि उन्हें ना ठंड ये मक्खन मलाई जैसी लग रही है, मेरी बेटी को केक जैसी लगी। मतलब मैं सबको घर में बहुत पसंद आई। तो एक बार इसे ट्राई करना बनता है। कितनी आसान थी आपने देख ही लिया, कितने कम इंग्रेडिएंट्स यूज़ हुए वो भी आपने देख लिया। तो इस होली ठंडाई पीने के साथ साथ खाइएगा भी। आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं, बिल्कुल देखिए केक जैसी लग रही है ना। एंड कोई ट्रस्ट ही नहीं करेगा कि रस्क से आपने इसे बनाया है। बहुत ही मज़ेदार बनती है, लाइक मुंह में घुल जाती है। तो इस होली आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। I am sure जो भी खाएगा ना आपकी तारीफ़ें करता नहीं थकेगा। तो आशा करती हूँ दोस्तों आज की ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। तो आप इसे ट्राई करें, आपका फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। Bye bye.